Hello दोस्तों, मैं प्रशांत केंजलकर आपका स्वागत करता हूं अपने चैनल पे। और आज का वीडियो बहुत ख़ास होने वाला है दोस्तों, इसलिए वीडियो को अंत तक देखिए। और अगर आपने अब तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे सब्सक्राइब करके Bell Icon दबाइए ताकि आपको फ्यूचर में वीडियोस जो आएंगे उसके नोटिफिकेशंस मिलते रहें। दोस्तों, लॉकडाउन के इस समय में मैं एक जादुई दुनिया का सफ़र करके आया हूँ और वो दुनिया है रहस्य और रोमांच से भरी हुई हैरी पॉटर की जादुई दुनिया। इस दुनिया में आपको कई ऐसे हैरत अंगेज जादुई कारनामे और मंत्र तंत्र देखने को मिलेंगे जिसकी कल्पना आपने कभी की नहीं होगी। उन्हीं में से एक है रक्षक जादू, जिसके विषय में मैं आपसे आज बात करने वाला हूँ, जिसका नाम है पितृविकल्प या फिर जिसे कहते हैं PATRONUS। ये एक ऐसी शक्ति है जो आपकी रक्षा करती है अज़्काबान के रखवाले दम पिशाचों से, जो आपको करीब आके आपकी सारी हसीन यादें और खुशियाँ छीन लेती है और साथ ही में आपकी रूह को आपके जिस्म से चूसकर आपको एक जिंदा लाश बना देती है। हर पितृविकल्प या PATRONUS का अलग-अलग प्रमाण रहता है, अलग-अलग प्रकार रहता है। वो किसी भी जानवर का आकार लेकर दम पिशाचों पर टूट पड़ता है और आपकी रक्षा उनसे करता है। तो आइए चलते हैं हैरी पॉटर की दुनिया में और देखते हैं कि हैरी पॉटर के जो कलाकार हैं उनके क्या-क्या PATRONUS थे और उनका आकार या फिर वो किस जानवर में परिवर्तित होते थे। आइए चलते हैं। तो दोस्तों, PATRONUS CHARM अर्थात पितृविकल्प मंत्र के पहले जो जानकारी है वो है जेम्स पॉटर और हैरी पॉटर की। हैरी पॉटर जो कि इस सीरीज़ का मेन कैरेक्टर है, उसके और उसके पिता जेम्स पॉटर का पितृविकल्प अर्थात PATRONUS था स्टैग यानी कि हिरन, या फिर जिसे हम मराठी में सांबर कहते हैं। तो हैरी पॉटर का ये स्टैग आपको तीसरे, पांचवें और सातवें बुक में दिखाई देता है। साथ ही में तीसरी मूवी में आपको पूरी तरीके से ये दिखाया गया भी है। और तीसरे पुस्तक के अंत में आप प्रोफेसर डम्बलडोर के द्वारा ये सुनते हैं कि प्रोंग्स रोड अगेन। प्रोंग्स यानी कि जेम्स पॉटर का नाम है जो उसे उसके दोस्तों ने दिया था। जेम्स पॉटर एक एनिमैगस अर्थात इच्छाधारी नरपशु था जो मन बदलने पर एक स्टैग बन जाता था और वही उसका पितृविकल्प भी था। और हैरी का पिता होने के कारण हैरी भी जो है उसका पितृविकल्प भी एक स्टैग ही था। पितृविकल्प में दूसरा नाम आता है लिली पॉटर और सेवरस स्नेप का। लिली पॉटर जो कि हैरी पॉटर की माँ है और जेम्स पॉटर की पत्नी है। बहुत कम लोगों को पहले पता था, लेकिन अब सारी दुनिया जानती है कि सेवरस और लिली बचपन से एक दूसरे को जानते थे और सेवरस लिली से बेइंतहा प्यार करता था। लेकिन पांचवें साल में हुए कुछ झगड़े के कारण लिली और सेवरस एक दूसरे से अलग हो गए और दोबारा लिली ने कभी सेवरस से कोई संबंध नहीं रखा, लेकिन सेवरस अंत तक उसे भूला नहीं। वो लिली से इतना प्यार करता था कि वो वोल्डेमॉर्ट के पास भी लिली की ज़िंदगी की भीख मांगने गया था और लिली के मरने के बाद लिली की खातिर ही हैरी को बचाने के लिए ज़िंदगी भर अपनी ओर से जद्दोजहद करता रहा। लिली का PATRONUS जो है वो है एक हिरनी, जिसे इंग्लिश में डो कहते हैं। जेम्स पॉटर का है हिरन, तो हिरन और हिरनी ये एक अच्छी जोड़ी थी, जैसे कि जेम्स और लिली की जोड़ी थी। लिली जेम्स से प्यार करती थी, इस वजह से उसका PATRONUS एक हिरनी हुआ। वहीं सेवरस भी लिली से प्यार करता था, इसलिए उसका भी PATRONUS जो है वो एक हिरनी था। PATRONUS CHARM में तीसरा नाम आता है निम्फोडोरा टोंक और रीमस ल्यूपिन का। रीमस ल्यूपिन जो कि जेम्स पॉटर का करीबी दोस्त था और मानचित्र मंथन बनाने में अहम भूमिका निभाई थी जिसने, उसे उसके दोस्त प्यार से मुनी बुलाते थे और वो एक नर भेड़िया था। उसका PATRONUS CHARM यानी पितृविकल्प था एक भेड़िया। निम्फोडोरा टोंक्स को हम देखते हैं पांचवी हैरी पॉटर किताब में, जिसका नाम है ऑर्डर ऑफ फीनिक्स। वो एक ऑरर है और मंत्रालय में काम करती है, जो रीमस से प्यार करती है और सातवें किताब की शुरुआत में वो एक दूसरे से शादी कर लेते हैं। उनके बेटे का नाम है टेड टोंक्स। तो रीमस के साथ प्यार होने के कारण उसने जो अपना पितृविकल्प है वो उसका बदल गया और वो भी एक भेड़िया निकला। रोनाल्ड वीजली जो कि हैरी पॉटर का सबसे करीबी दोस्त है, उसका PATRONUS CHARM है एक जैक रसेल टेरियर जो कि एक कुत्ता है। हरमाइनी ग्रेंजर जो कि एक मगल बॉर्न है यानी मगलुओं की लड़की है और हैरी और रॉन की सबसे करीबी दोस्त है, जो अंत में जाके रॉन से शादी भी करती है। उसका पितृविकल्प जो है वो एक ऑटर है। अगली बारी आती है दुनिया के सबसे महानतम जादूगर एल्बस पर्सिवल वुल्फ्रिक ब्रायन डम्बलडोर की। इसे लोग दुनिया का सबसे बेहतरीन और सबसे आविष्कारी जादूगर कहते हैं, जिसने ग्रिंडलवाल्ड को 1945 में हराकर उससे एल्डर छड़ी, जो कि दुनिया के सबसे शक्तिशाली छड़ी है, जीतकर अपने आप को सर्वशक्तिमान बनाया था। ये हॉगवर्ट्स के प्रिंसिपल भी है और इनका जो PATRONUS है वो है एक फीनिक्स पक्षी, जो कि उनका पालतू भी है, जिसका नाम है फॉक्स। वहीं पे उनके छोटे भाई यानी कि एबरफर्थ, जो कि हॉगवर्ट्स में उनके बाद आए थे पर कुछ खास नहीं कर पाए, उनका पितृविकल्प जो है वो एक बकरी है, गोट है। इन दोनों भाइयों के बीच में उनकी बहन अराइना की मृत्यु के पश्चात झगड़ा हुआ था, जिस कारणवश उन्होंने एक दूसरे से बात नहीं की। लेकिन जब वोल्डेमॉर्ट वापस इस दुनिया में आया तब इन दोनों ने एक दूसरे के मनमुटाव को भुला के एक हो गए। और आप देख सकते हैं कि सातवें भाग में एबरफर्थ हॉगवर्ट्स की लड़ाई में हैरी के साथ मिलकर वोल्डेमॉर्ट को परास्त करने में उसकी मदद करता है। तो फिर से मैं बताना चाहूँगा कि एल्बस का पितृविकल्प है एक फीनिक्स और एबरफर्थ का पितृविकल्प है एक बकरी। तो अब पितृविकल्प में आगे आते हैं वीजली परिवार की ओर। उनमें से पहले आते हैं जुड़वा भाई फ्रेड एंड जॉर्ज, जो कि एक धमा चौकड़ी है और हर वक्त मजाक मस्ती करते हैं। साथ ही में उनका जो है जोंकोस जोक शॉप उन्होंने खरीदी थी आगे चल के और वो एक बेहतरीन जोक शॉप बनी। लेकिन हॉगवर्ट्स की अंतिम लड़ाई में फ्रेड एक युद्ध में मारा गया, लेकिन इन दोनों ने हैरी की ज़िंदगी को बदल दिया। दोनों हैरी के सबसे करीबी दोस्तों में से एक थे और इन दोनों का पितृविकल्प एक ही था, जो कि था मैकपाई बर्ड, अर्थात जिसे हम आम भाषा में रॉबिन कहते हैं। वही उनकी बहन जीनी वीजली जो आगे चल के मिसेस हैरी पॉटर बनी, उसका पितृविकल्प है एक घोड़ा। और इन सबके पिता आर्थर वीजली, इनका जो PATRONUS CHARM है वो एक वीजली है, वीजल जिसे हम कहते हैं। तो वीजली और वीजल एक तरीके के उनके नाम से ही मिलता जुलता है। पितृविकल्प में आगे चल के बात करेंगे हॉगवर्ट्स के उन दो प्रोफेसर्स की जो टू पोल अपार्ट्स यानी कि एक दूसरे से बिल्कुल भिन्न है, लेकिन दोनों के पेट्रोनस एक है। पहली है डोलोरस अम्ब्रिज, जो किसी शैतान से कम नहीं है और जिसने पांचवें साल में हैरी पॉटर को बहुत तकलीफ दी थी, यातनाएं दी थी। वहीं दूसरी है उसके ग्रिफिंडोर हाउस की हेड प्रोफेसर मैकगोनिगल, जो कि उनकी वाइस प्रिंसिपल भी हैं और छठे साल में डम्बलडोर की मृत्यु के उपरांत वहाँ की प्रिंसिपल भी बन जाती है। इन दोनों का भी पितृविकल्प एक बिल्ली है। पितृविकल्प में आगे चल के बात करते हैं किंग्सली शैकलबोल्ट की, जो कि एक ऑरर है और जिन्हें हम हैरी पॉटर के पांचवी, छठी और सातवीं किताब में देखते हैं। हॉगवर्ट्स की अंतिम लड़ाई में भी उन्होंने एक बहुत महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी और आगे चल के ये जादू मंत्री भी बने। इनका पितृविकल्प एक लिंक्स अर्थात एक प्रकार की जंगली बिल्ली है। पितृविकल्प में अब हम बात करेंगे उस शख्सियत की जो कि जेम्स पॉटर का सबसे करीबी दोस्त ही नहीं बल्कि हैरी का गॉडफादर भी था और जिसे जेम्स पॉटर और लिली पॉटर को दगा देने के जुर्म में झूठे इल्ज़ाम में तेरह साल तक एज़्काबान की कैद में रखा गया था। उसका नाम है सीरियस ब्लैक। सीरियस ब्लैक का पितृविकल्प एक कुत्ता है। साथ ही में हम देखते हैं कि पांचवें किताब यानी ऑर्डर ऑफ फिनिक्स में मंत्रालय में जाके वो जो प्राणभक्षी है उनके साथ युद्ध करते हुए वीरगति को प्राप्त होता है और आगे चलते मंत्रालय उसे बेकसूर साबित करता है। तो वो सीरियस ब्लैक का पितृविकल्प जो है वो एक कुत्ता है।
तो पितृविकल्प के अंतिम में आते हैं हैरी पॉटर द्वारा बनाई गई डम्बलडोर आर्मी के उसके कुछ सदस्य, जिनमें से पहले आती है हैरी पॉटर की सबसे करीबी दोस्तों में से एक लूना लवगुड। थोड़ी पागल है, थोड़ी जिल्ली है, लेकिन सच्ची दोस्त है हैरी पॉटर की। तो उसका पितृविकल्प यानी PATRONUS है एक खरगोश। चो चैंग जो कि पांचवें ईयर में हैरी की क्रश थी, उसका PATRONUS है स्वान यानी कि राजहंस। सीमस जो कि हैरी के ही ग्रिफिंडोर हाउस में है, उसका PATRONUS है एक गीदड़ यानी कि फॉक्स। वही अर्नी मैकमिलन जो कि एक प्रीफेक्ट है रेवनक्लॉ का और हैरी का एक दोस्त भी है, उसका जो है PATRONUS CHARM है एक सुअर यानी कि पिग।
और अब अंत में आते हैं मेरे PATRONUS CHARM की तरफ। मैंने पॉटरमोर वेबसाइट पे जाके विजर्डिंग वर्ल्ड का टेस्ट दिया और उससे मुझे ये पता चला कि मैं रेवनक्लॉ हाउस का यानी कि चंद्रिका चीलघात के घर का सदस्य हूँ। साथ ही में मुझे पता चला कि मेरी जादुई छड़ी एस्पेन के पेड़ की बनी हुई है। एस्पेन के पेड़ आमतौर पे यूएसए में पाए जाते हैं और इस पेड़ की लकड़ी के बने होने के कारण मेरी छड़ी काफ़ी लचीली है और मेरी छड़ी की लंबाई तेरह इंच है। साथ ही में मेरी छड़ी के अंदर ड्रैगन के दिल के तार शामिल होने के कारण ये छड़ी काफ़ी शक्तिशाली भी है। साथ ही में मैं बताना चाहता हूँ कि मेरा PATRONUS CHARM एक पोल कैट है जो कि आमतौर पे नॉर्थ पोल में पाया जाता है। तो दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक और शेयर करिए, चैनल को सब्सक्राइब करके Bell Icon दबाइए ताकि फ्यूचर नोटिफिकेशंस मिलते रहें। साथ ही में मैं आपको इंस्टाग्राम, ट्विटर पे भी अवेलेबल हूँ, जिसके लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में डाली है, तो वहाँ पर भी मुझे आप फॉलो कर सकते हैं ताकि जो कंटेंट यूट्यूब अलाउ नहीं करता वो मैं अपने इंस्टाग्राम के अकाउंट पर डाल सकता हूँ, जहाँ पर आप उसे देख पाएंगे। धन्यवाद।